दोस्तों हमारे देश में हिंदू आबादी बहुत ज्यादा है जिस कारण यहाँ छोटे बड़े लाखों मंदिर हैं। भारत के तमिलाडो राजे को तो मंदिरों का राजे भी कहा जाता है। लेकिन दोस्तों अगर मैं आप से पूछूं कि दुनिया के सबसे बड़ा मंदिर कहा परिस्थित है तो आप में से बहुत सारे लोग इसका सही जवाब नहीं दे पाएंगे। लेकिन कोई बात नहीं हम किसलिए हैं। दोस्तों आज इस वीडियो में आपको एलिया के हिसाफ से दुनिया के दस सबसे बड़े मंदिरों के बारे में बताऊंगा। नमस्कार दोस्तों मेरा नाम राहूल और आप देख रहे हैं सची खबर यूट्यूब चैनल तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। मंदिर का आर्खिटेक्चर बहुत ही खूबसूरत है। पूरी तरह से ग्रिनाइट से बने इस मंदिर का मुख्य भवन 200 फिट उचा है। यहां स्थाबित सिलिंग 12 फिट उचा है जब कि नंदी महराज की मुर्फी 12 फिट उची, 20 फिट लंबी और 25 टन वजनी है। दोस् इसका मतलब यह है कि इस मंदिर में लगे इतने भारी भरकम पत्तर बहुत दूर से लाए गए हैं। उस समय आज की जैसी बड़ी-बड़ी मसीने नहीं थी इसलिए इतने भारी पत्तरों से महट 6 साल में इतना भव्य मंदिर बनवाना एक बहुत बड़ी बात थी। बात कर इसकी चित्रफल की तो ब्रिदेश्वर मंदिर करीब 25.3 एकर यानी 1,2400 वर्ग मीटर में हैला हुआ है। दोस्तों दुनिया के नौवा सबसे बड़ा मंदिर इंडोनेशिया के सेंट्रल जावा के पास योग्य कार्था में स्थित है। यूनेश्को द्वारा वर्ल्ड हे इसलिए इसे त्रिमूती मंदिर भी कहा जाता है। इस मंदिर का निर्माड नौजी सताबदी में जावा पर शातन करने वाले संजेवंस के राजाओं ने बनवाया था। मंदिर के मुख्य भवन की उज़ाई 47 मीटर यानी 154 फीट है। इसके अलावा मंदिर कंपांड में छोटे बड़े 240 मंदिर भी बने हुए है। यह मंदिर 152 वर्ग मीटर यानी 37.56 एकर में फैला हुआ है। दोस्तों तमिलाडू के चिदंबरम में इस्थित थिलाई नटराज मंदिर भारत का पांचवा और दुनिया का आठवा सबसे बड़ा मंदिर है। एक लाख साथ हजार वर्ग मीटर यानी लगभग 40 एकर में फैला यह मंदिर भी भगवान शिव को समर्भी थे। यहां भगवान शिव की मूर्ती नटराज की मुद्रा में श्थापे थे। इस मंदिर का निर्माड दस्वी शताबदी में चोल राजाओंने करवाया था। नटराज मंदिर को द्रवेडियन वास्तुकला का बेहतरी नुदाहरन कहा जा सकता है। वद्धिष्ट श्टाइल में बना है। रामकृष्ण मंदिर की उचाई लगबग 112 फीट है। बात करें बेलूर माट के कुल एरिया की तो यह एक लाग साथ हजार वर्ग मीटर यानि लगबग 40 एकर में पहला हुआ है। दोस्तों इंडोनेशिया के बाली में इस्थित मंदिर पूरा बेसा की दुनिया के छठा सबसे बड़ा मंदिर है। यह बाली में हिंदु धर्म का सबसे बड़ा मंदिर है। मंदिर कैंपस में 23 अलग-अलग लेकिन एक दूसरी से रिलेटेट मंदिर इस्थित है। इस मंदिर का निर्मार पंद्रवी श्रताबदी में हुआ था। हर साल यहां लाखों लोग इस मंदिर को देखने आते हैं। पूरा पेसा की टेंपल दो लाख वर्ग मीटर यानि 49.42 एकड में फैला हुआ है। 246 में पांचों स्थान पर है दिल्ली का अक्षरधाम मंदिर इसे स्वामी नारायन अक्षरधाम भी कहा जाता है। इस मंदिर का निर्मार स्वामी नारायन संस्था जिसे बीए पीएस कहते हैं के द्वारा करवाया गया था। इसे पब्लिक के लिए 6 नौबर 2005 को खोला गया यह मंदिर गुजरात के गांधी नगर में इस्थीत स्वामी नारायन अक्षरधाम की कूबहु कौपी करके बनाई गई है। अक्षरधाम मंदिर का डिजाइन और वास्तुकला यहां आने वाले लोगों का मन मोह लेती है। इसके अलावा अभिषेक मंदब, वाटर शो, कल्चरल बोट राइड लोगों को बहुत पसंद आते हैं। बात करें अक्षरधाम के कुल एरिया की तयह मंदिर दो लाख चालिस हजार वर्ग मीटर यानि 69.3 जीलो एकड में फैला हुआ है। दोस्तर इस लिष्ट में चोथे स्थान पर मौझूद है दिल्ली में स्थित छतरपूर मंदिर। इस मंदिर का निर्माड बाबा संत नाखपाल जी ने साल 1974 में करवाया था। मंदिर का एरिया मुखी रूप से तीन अलग-अलग कॉम्पलेक्स में बटा हुआ है। इसमें 20 से भी जादा छोटे बड़े मंदिर मौझूद हैं। इस एरिया का पहला कॉम्पलेक्स मुखी रूप से माता कात्याईनी को समर्पित है जबकि दूसरे कॉम्पलेक्स में भगवान शिव का मंदिर है। यहां इस्थित मंदिरों का आर्खिटेक्चर नौर्थ और साउथ इंडिया का विला जुला रूप है। शेतरपूर मंदिर 79 एकर यानि 2,80,000 स्क्वाइर मीटर में फैला हुआ है। दोसर तमिलाडू के तीरुचीरा पल्ली में स्थित स्री रंगनाथ स्वामी मंदिर दुनिया का तीसरा और भारत का सबसे बड़ा मंदिर है। दक्षिट भारत में भगवान विश्णू को रंगनाथ स्वामी भी कहते हैं। इस मंदिर में भगवान विश्णू के मूर्ती सोई मुद्रा में स्थापित है। सिररंगनाथ स्वामी मंदिर का निर्माड शठी से आठी स्थापदी के बीच में चोल राजाओं ने करवाया था। हालांकि विदेशी आक्रमरकारियों के हमले में इस मंदिर को बहुत नुकसान पहुँचा था। लेकिन 14 शठापदी में पांडिया राजाओं ने इसका फिर सपुना निर्माड करवाया था। मंदिर कॉंपलेक्स में 49 चोटे बड़े मंदिर विस्थापिट हैं और ये सभी मंदिर भगवान विश्नु के ही हैं। दोस्तों सिररंगनाथ स्वामी मंदिर द्रविड वास्तु कला का जीता जाकता उधारण है। हर साल यहां दिसंबर से जन्वरी के बीच में 21 दिन का एक वार्षिक समारोह होता है जिसे देखने के लिए 10 लाख से भी ज्यादा लोग आते हैं। जबकि पूरे साल में 40 से 50 लाख लोग सिररंगनाथ स्वामी मंदिर में दर्सन के लिए आते हैं। यह मंदिर 6,31,000 वर्ग मीटर यानि लगभग 156 एकड में फैला हुआ है। देखा जाए तो मंदिर कॉंपलेक्स अब नयाप में ही एक छोटे शहर के बरावर है। दोस्तो संयूत राजी अमेरिका के न्यू जर्सी में स्थीद स्वामी नारायन अक्षरधाम मंदिर एरिया के हिसाब से दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मंदिर है। इस मंदिर का निर्माड बीए पीए स्वामी नारायन सर्था ने 2010 में शुरू करवाया था। इसे 10 अगस तक 2014 को पब्लिक के लिए खोला गया था। इस मंदिर का भी डिजाइन और वास्तुकला यहां आने वाले श्रटधालों का मन मोह लेता है। मंदिर के अंदर का ही नहीं बलकि बाहर की भी सिल्फ कारी देखकर लोगों की आँखें अश्चरे से खुली रह जाती है। स्वामी नारायन अक्षरधा मंदिर 6,60,000 वर्ग मीटर यानी 163 एकड में पहला हुआ है। दोस्तों अमेरिका जिसे इसाई बहुल देश में इतना बड़ा मंदिर होना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। दोस्तों आप जानकर हैरान रह जाएंगे लेकिन ये सच है कि दुनिया का सबसे बड़ा मंदिर भारत में नहीं बलकि कमबोडिया में स्थित है। कमबोडिया के अंकोर में स्थित अंकोर वाट मंदिर पूरी दुनिया का सबसे बड़ा और पुड़ाना मंदिर है। इस मंदिर का निर्माड सूर्य वर्मन दिती ने बारहवी श्रताब्दी में करवाया था हालांकि समय बीतने के साथ साथ ये मंदिर तूपता चला गया इसके बावजो दिया मंदिर एरिया के हिसाब से सबसे बड़ा मंदिर है अंकोर वाट में मुखी रुपस भवान विष्णू की मूर्ती स्थापित है हालांकि बाद में यहां बहुत धर्म का विश्टार होने पर इसे बहुत मंदिर में कनवर्ट कर दिया गया युनेसको द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट भोशी अंकोर वाट 16,26,000 वर्ग मीटर यानि लगभग 402 एकड़ में पहला हुआ है दोस्तों इसके अलावा भविस्य में दुनिया के सबसे बड़े मंदिर स्री माया पूर्च रोदय मंदिर का निर्माठ पश्रिम बंगाल के नादिया जीले में शुरू हो चुगा है यह मंदिर 30,35,142 वर्ग मीटर यानि 725 एकड़ में पहला होगा तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही आपको यह अच्छानकारी कैसे लगी इस बारे में कमेंट करके जरूर बताएगा वीडियो पसंद आया हो इसे लाइक और शियर जरूर करें चैनल पर नहीं है साथी सब्सक्राइब करें और वेल आइक़न चरूर प्रेस करें फिर मिलते हैं आपने अगले वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई चैहिन